मधुमक्खी का हमारे जीवन में और पर्यावरण को मेंटेन करने में बहुत बड़ा योगदान है। वैज्ञानिक एल्बर्ट आइंस्टाइन ने तो यहाँ तक कहा था कि अगर मधुमक्खी दुनिया से गायब हो जाए तो मनुष्य के पास केवल चार साल रहेंगे जीने के लिए। ये छोटी सी मधुमक्खी जितनी लाभदायक है, उतनी ही घातक भी हो सकती है। इसके डंक से न केवल दर्द होता है, बल्कि इससे आपकी मौत भी हो सकती है। तो चलिए जानते हैं मधुमक्खी के पास ऐसा कौन सा हथियार है जिससे वो आपको मार सकती है। मधुमक्खी के काटने से दो तरीके से मौत हो सकती है। पहला तरीका है एलर्जिक रिएक्शन। हमारे शरीर की बैक्टीरिया, वायरस आदि से सुरक्षा का कार्य हमारा प्रतिरक्षा तंत्र या इम्यून सिस्टम करता है। लेकिन जब इम्यून सिस्टम किसी ऐसी चीज़ पर हमला बोल देता है जिस पर हमला नहीं करना चाहिए, तो उसे एलर्जी कहा जाता है। मधुमक्खी के काटने से कुछ लोगों में जानलेवा एलर्जी हो सकती है, जिसे एनाफाइलेटिक रिएक्शन भी कहते हैं। जब मधुमक्खी आपको काटती है तो उसके डंक से कुछ केमिकल्स हमारे शरीर में आ जाते हैं, जिन्हें एलर्जन कहते हैं। कुछ लोगों का इम्यून सिस्टम इन केमिकल्स को बहुत घातक समझकर बहुत सारी एंटीबॉडी बनाने लगता है। एंटीबॉडी बनने के साथ ही साथ शरीर में कुछ और केमिकल जैसे हिस्टामिन, सीरोटोनिन, ल्यूकोटेरिन आदि भी बनने लगते हैं। इससे शरीर में खुजली, जी मिचलाना, हार्ट रेट का बढ़ना, कमजोरी, सांस लेने में कठिनाई हो सकती है। समस्या बहुत ज़्यादा होने पर बेहोशी और मौत भी हो सकती है, लेकिन एलर्जी से मौत बहुत ही कम लोगों की होती है। अगर एड्रेनालिन का इंजेक्शन व्यक्ति को जल्दी से दे दिया जाए तो एनाफाइलेक्सिस को रोका जा सकता है। मधुमक्खियों के काटने से मौत का दूसरा तथा सबसे सामान्य कारण है bee colony का हमला। एक मधुमक्खी के छत्ते में करीब बीस हजार से अस्सी हजार तक मधुमक्खियां हो सकती हैं। अगर ये मधुमक्खियां आप पर हमला कर दें तो कुछ ही मिनट में आपको दो हजार तक डंक लग सकते हैं। इतने सारे डंक लगने से त्वचा में जलन, चक्कर, सरदर्द, कमजोरी, शरीर फूलना, जी मिचलाना, डायरिया और उल्टी जैसे लक्षण दिखाई देने लगते हैं। हार्ट बीट बहुत ही तेज हो जाती है, सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, किडनी भी खराब हो सकती है। अगर बहुत सारी मधुमक्खियों ने किसी पर हमला कर दिया हो तो जल्द से जल्द उसे हॉस्पिटल ले जाएं, जिससे उसकी जान बच जाए। मधुमक्खियों को उनके काम से बहुत प्यार होता है। उन्हें छेड़ना आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। क्या आप जानते हैं चाय और कॉफ़ी बच्चों के लिए हानिकारक होते हैं? और जानने के लिए हमारा कॉफ़ी वाला वीडियो देखें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही और साइंस से भरपूर वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।